Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो Video लेकर आया हूं, देखिए बात करने वाले हैं Undervalued Tata Stock की। अंडरवैल्यूड मैं इसको अभी भी इसीलिए कहूंगा क्योंकि यहाँ पे ग्रोथ का पोटेंशियल बहुत जबरदस्त है। साथ के स्टॉक आसमानों पे पहुंच चुके हैं, लेकिन ये अभी भी अपने ऑल टाइम हाई तक को टच नहीं कर पाया है। इतनी जबरदस्त सेल होने के बावजूद क्या स्टॉक का टारगेट आप एक्सपेक्ट कर सकते हो? तो चलिए समझते हैं डिटेल में। इस स्टॉक को अंडरवैल्यूड कहते ही नाम आप जरूर समझ गए होंगे। टाटा का स्टॉक वो भी अंडरवैल्यूड क्यों कहा जा रहा है उसको भी देखेंगे। टाटा मोटर्स लिमिटेड की यहाँ पे बात हो रही है। देखिए टाटा मोटर्स लिमिटेड की जब बात हो रही है तो आपने देखा होगा पिछले कुछ टाइम में, मैं अगर आपको नंबर्स की तरफ लेके चलूं तो आप हैरान हो जाओगे। चाहे टाटा की नेक्सन हो या टाटा की पंच हो या टाटा की ऑल्ट्रोज, इतनी जबरदस्त तरीके से सेल हो रही है कि आप खुद कहोगे भी ये हो क्या रहा है। लेकिन टाटा मोटर्स को यही नहीं, आने वाले टाइम पे मतलब चालीस परसेंट से ऊपर का यहाँ पे ग्रोथ देखिए, आने वाले टाइम पे ये ग्रोथ की एक्सपेक्टेशन है टाटा मोटर्स की। अब आप कहोगे यार टाटा मोटर्स इतना जबरदस्त तरीके से, बिल्कुल मैं इसको कहूंगा कि रिबाउंड किस तरीके से, कहाँ बिल्कुल, अ, गोते लगा रहा था और वहां से टाटा मोटर्स अचानक एकदम आके खड़ा हो गया। आप में एक मान के चलो कि मारुति के बाद सबसे ज्यादा गाड़ियां जो बिक रही हैं वो टाटा मोटर्स की। लेकिन आप कहोगे यार ये इतनी फास्ट क्या नंबर वन बनने की होड़ पे टाटा मोटर्स, देखिए। और ऐसा नहीं इसके पास हर सेगमेंट के लिए गाड़ी है। अगर आप बात करते हो कि थोड़ा सा, आ, मैं कहूँगा लोअर सेगमेंट की बात करते हो तो टियागो आ जाती है, उससे थोड़ा ऊपर बात करते हो आपके पास पंच ऑल्ट्रोज आ जाती है, उससे ऊपर जाते हो नेक्सन आ जाती है, अभी ब्लैकबर्ड और आने वाली है, उससे और से ऊपर सेगमेंट में फिर आपके पास हैरियर सफारी एंड ऑल वो भी है। तो सारे सेगमेंट को कब्जा करके बैठा हुआ है टाटा मोटर्स। क्या टाटा मोटर्स अपने खाली सेफ्टी फीचर्स, मैं खाली इसीलिए कह रहा हूं क्योंकि मेजर जो मेजॉरिटी है वो टाटा मोटर्स को सेफ्टी फीचर्स, जो इसकी रेटिंग है, क्रैश टेस्ट की रेटिंग है, जो उसको ज़्यादा प्रेफरेंस देके जो इसकी टॉप की रेटिंग की वजह से इसको पसंद कर रहे हैं। लेकिन टाटा मोटर्स को अंडर वैल्यूड मैं क्यों कह रहा हूं, उसका सीधे सीधे एग्जाम्पल है आपके पास महिंद्रा एंड महिंद्रा। महिंद्रा एंड महिंद्रा को अगर मैं आपको अभी देखूं यहाँ पे डिटेल में समझने की कोशिश करूं तो ये जो लेवल है ना महिंद्रा एंड महिंद्रा का आठ सौ अस्सी से नौ सौ बीस का, जब ये करेक्शन रिजॉल्व हो रही थी, ये लेवल देखिए, तो ये लेवल मुझे टाटा मोटर्स में अभी देखने को मिल रहा है। अब आपको यार कैसी बातें कर रहे हो, देखिए ये वीकली चार्ट आपके सामने मैंने रख दिया। तो जो टाटा मोटर्स का, जैसे मैंने आपको कहा ना कि नौ सौ बीस से वो लेवल वो अभी क्यों देखने को मिल रहा है वो आप क्लियरली देख सकते हो। ये लेवल तो मतलब टाटा मोटर्स का टारगेट 600 पूरा हो पाएगा। जहां पे आपने देखा कि बड़े बड़े स्टॉक्स आसमानों पे पहुंच गए, वहां टाटा मोटर्स अभी अपने ऑल टाइम हाई पे भी नहीं पहुंच पाया। लेकिन जरा देखिए, ऑल टाइम हाई पे तो नहीं पहुंच पाया, लेकिन ये लेवल कहां से उठा है? ये 50-60 की रेंज से उठा है। तो जब 50-60 की रेंज से उठा है तो वहां से ये लेवल ऑल टाइम हाई पे ऐसा नहीं कि सीधे पहुंच गया है, प्रॉपर करेक्शंस इसने दी है। इन बिटवीन यहाँ पे छोटी छोटी करेक्शंस आई देखिए, और फिर देखिए बहुत ही बेहतरीन करेक्शन। और अभी भी मैं कहूँगा इसको इतनी जल्दी नहीं, आप अगर देखो कि 2022, ये देखिए अक्टूबर नवंबर 2021 का है, और अभी भी पूरे के पूरे साल भर की अगर आप देखो ये करेक्शन ही चल रही है। और अभी देखिए पूरे पूरे साल भर कहो या फिर मैं कहूँगा आपको कि इसमें दस महीने कहो तो ये करेक्शन ही चल रही है इतने टाइम की। तो अगली रैली इसको इन एरियाज तक, ज़्यादा दूर नहीं, इन एरियाज तक फोकस होगा। लेकिन उससे पहले, यहाँ तक जाने से पहले क्या सिचुएशन, बिल्कुल फ्रैक्टल नेचर ऑफ मार्केट जिसकी हम बार बार बात करते हैं। अब आप कहोगे यार कहाँ महिंद्रा और कहाँ टाटा मोटर्स। देखिए अगर आप आज के टाइम पे देखोगे गाड़ियां किसकी बिक रही है सबसे ज्यादा, आपके दिमाग में क्वेश्चन होगा किसकी बिक रही है, फिर आपके दिमाग में आंसर भी आएगा महिंद्रा की जिस तरीके से बुकिंग चल रही है और स्टॉक के प्राइस को आपने देखा। बुलिश क्रॉस मंथली पे करेक्शन अच्छा खासा, ऐसा नहीं कि एकदम भाग गया। अगर आप इसके करेक्शन को देखो फरवरी 2021 से लेके ये देखिए ऑलमोस्ट अप्रैल 2022 तक पूरा का पूरा मैं इसको करेक्शन टाइम कहूंगा, तो ऑलमोस्ट साल भर से ज्यादा, चौदह महीने पंद्रह महीने, और उसके बाद ये रैली आप देख रहे हो। और टाटा मोटर्स में भी आप उसी तरीके से देख पा रहे हो कि अगर मैं मंथली चार्ट के ऊपर आपको लेके चलूँ तो आपको पिक्चर और क्लियर होगी। ये जो करेक्शन जैसे आपने महिंद्रा एंड महिंद्रा में देखा उसी तरीके की करेक्शन है। ट्वेंटी फिफ्टी एम ए के ऊपर देखिए सिक्सटी सुपर मोमेंटम एरिया में करेक्शन चल रही है, और आप देखोगे कि ये करेक्शन भी ये देखिए ये अक्टूबर 2021 से है, अक्टूबर 2021 का हाई। फिर उसके बाद मैं ये पूरी के पूरे करेक्शन कहूंगा, इसमें देखिए नवंबर दिसंबर जनवरी फरवरी चार महीने ये हो गए, उसके बाद चार मतलब ऑलमोस्ट दस दस ग्यारह महीने की ये करेक्शन, जो कि अब जो है ये फेस्टिव सीजन तक एक बड़ी रैली की उम्मीद, ज्यादा टारगेट नहीं रखेंगे, टारगेट यही छह सौ का इनिशियल टारगेट 600 का, उससे ऊपर की जो कहानी है फिर उसके बाद तय होगी, क्योंकि इसने ऑलरेडी एक बड़ा सफर पचास साठ के लेवल से तय किया इन लेवल तक, और वो सफर को भी अगर आप देखोगे तो प्रॉपर एक इंपल्स करेक्शन की फॉर्मेशन आपको देखने को मिल रही है। तो नेक्स्ट ये देखिए नेक्स्ट की तैयारी है, नेक्स्ट मूव 600 के अराउंड, फिर उसके बाद जो पुल बैक होगा एंड ऑल उसको समझने की कोशिश करेंगे। तो अब मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट पार्ट यहाँ पे समझाने की कोशिश करूंगा, वो भी आरएसआई में मोमेंटम गेन। ये देख रहे हो लास्ट टाइम पे जब बुलिश क्रॉस बना था उसी तरीके का सिचुएशन अभी भी देखने को मिल रहा है। तो लास्ट टाइम पे जो रैली थी वो आप देख सकते हो कि कितनी बड़ी रैली थी इन लेवल से, और अभी की सिचुएशन भी आप देख सकते हो। और यहाँ पे यहाँ पे देखिए ये होल्ड ही नहीं किया, इस बार इसने पार करने की कोशिश जरूर की, लेकिन अगर आप इसको तसल्ली से देखो इक्वल हाइज लेकिन डाइवर्जेंस आप देख सकते हो, इसे कहते हैं बियरिश डाइवर्जेंस। इक्वल हाइज जरूर बनाए लेकिन उसके बावजूद भी यहाँ पे आपको दिख रहा है कि भाई मोमेंटम में कमी और उसके बाद शेयर में फॉल। तो ये टाटा मोटर्स का मंथली चार्ट है। अब लेके चलेंगे आपको डेली चार्ट में और उसमें समझाने की कोशिश करेंगे। डेली चार्ट में सबसे पहले रेंज को, इससे पहले भी हम कई बार टाटा मोटर्स की बात कर चुके हैं। यहाँ इस प्राइस के लेवल तक पहुंचने से पहले भी हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट थी ये रेंज, जो ये रेंज आपको बना के दिखाई जा रही है। और इस रेंज का जो यहाँ पे ये, ये देख रहे हो आपको, ये जो ब्रेकआउट हुआ है बड़े वॉल्यूम के साथ, ये देखिए, तो ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट था। अब देखिए, अब आपको क्या कहेंगे, हम बार बार एक ही चीज कहते हैं कि अगर रेंज ब्रेकआउट हुआ है तो पुल बैक आएगा, और वही पुल बैक अभी चल रहा है, अभी रिजॉल्व नहीं हुआ, अभी वो पुल बैक चल रहा है वो भी 200 SMA के ऊपर। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज। अब जो ये रिजॉल्व होगा तो हमारा टारगेट इनिशियल क्या होगा, ये लेवल। अभी करंट के हिसाब से देखा जाए तो ये लेवल, तो अभी जो पुल बैक चल रहा है बस आपको मौका मिलेगा, जैसे ये लेवल पार होते हैं फिर आपके लिए ये जो स्टॉप लॉस है वो तैयार हो जाएगा। लेवल पार होती है आपके लिए स्टॉप लॉस तैयार हो जाएगा, मतलब एक लो रिस्क की अपॉर्चुनिटी आपके लिए तैयार हो जाएगी, जैसे डीप स्टॉप लॉस यहाँ पे था। तो इनिशियल रेंज में आप इसको थोड़ा सा क्लियर करते हैं, अब और थोड़ा जूम करने की कोशिश करते हैं ताकि इसको समझेंगे। यहाँ पे देखिए, अब इस रेंज में जरा ध्यान देना, इसको देखने की कोशिश करना। देखिए इनिशियल ये कहते हैं हमारे पास ये रेंज थी, रेंज का टॉप बाउंड्री, रेंज का ब्रेक पहला मूव, पुल बैक, फिर नेक्स्ट मूव, फिर पे देखिए फिर एक थर्ड मूव, मतलब वन टू, फिर ये थर्ड मूव जो हमें यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो ये इंपॉर्टेंट है अभी, इसीलिए ये पुल बैक का रेजोल्यूशन बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे ये रिजॉल्व होगा आपको क्या देगा, लो रिस्क की अपॉर्चुनिटी, जहां पे आपको ये लगेगा कि हाँ कम रिस्क है, momentum probability, high probability, high momentum की अक्सर बात होती है, वो आप देख रहे हो, हाई मोमेंटम हाई प्रोबेबिलिटी। और महिंद्रा एंड महिंद्रा भाग गया, अब टाटा मोटर्स के भागने की बारी। तो चलिए देखते हैं किस तरीके से सिचुएशन बनती है। फिलहाल वाइंड अप करता हूँ Video को और उम्मीद करता हूँ आपको समझ में जरूर आएगा। Video अच्छा लगा तो शेयर जरूर कीजिए, लाइक कीजिए, प्राइस एक्शन सीखते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए। प्रैक्टिस बहुत इंपॉर्टेंट है, रिस्क मैनेजमेंट उससे भी ज्यादा important. Thank you, thank you for watching the video.